दिग्रस नगर पालिका के मुख्याधिकारी माधुरी मडावी का तबादला हो चुका है। मडावी की जगह अब अतुल पंत ने दिग्रस नगर पालिका मुख्याधिकारी पद संभाला है। माधुरी मडावी के अचानक हुए तबादले से दिग्रस शहर में चर्चाओं का दौर छिड़ गया है।
दिग्रस नगर पालिका मुख्याधिकारी माधुरी मडावी के तबादले का पत्र बीते बुधवार 10 जुलाई को जारी हुआ। उनकी जगह पर nagpur जिलाधिकारी कार्यालय के सहायक आयुक्त अतुल पंत को नियुक्त किया गया है। माधुरी मडावी का तबादला अमरावती महानगर पालिका उपायुक्त पद पर किया गया है। गौरतलब है कि माधुरी मडावी का दिग्रस नगर पालिका का कार्यकाल बेहद रोचक, रोमांचक तथा विवादों से भरपूर रहा। एक और जहां उनके रहते पालिका कर्मियों में अनुशासन अपने चरम पर देखा गया, वहीं कथित टैक्स वृद्धि को लेकर कई लोगों में उनके खिलाफ कड़ी नाराजगी भी देखी गई। कई बार उनका विरोध हुआ, उनकी कार्यशैली के खिलाफ अनशन हुआ, मोर्चे भी निकाले गए। अतिक्रमण धारकों की बदौलत बरसों से जमीन में दफन नालियां उन्होंने ढूंढ निकाली। नालियों पर अतिक्रमण को हटाने का काम उन्होंने युद्ध स्तर पर किया। इस तरह से कई कारणों से अतिक्रमण धारकों में उनके खिलाफ गुस्सा देखा गया। मोटर जब्ती को लेकर भी लोगों में जहां सख्त नाराजगी थी, वहीं लोगों ने मानसून पूर्व नियोजन से बारिश से होने वाला नुकसान काबू में आया, इस आशय की गवाही भी दी। उनके कार्य पद्धति से नाराज कई लोग उनके तबादले का स्वागत कर रहे हैं तो कई उनका तबादला रद्द करने की मांग भी कर रहे हैं। हाल ही में सामाजिक कार्यकर्ता मोहम्मद शहबाज दीवान ने उप विभागीय अधिकारी आशीष बिजवाल पुसद के माध्यम से मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को मुख्याधिकारी माधुरी मडावी का तबादला रद्द करने की मांग का पत्र लिखा है। में मुख्याधिकारी माधुरी मडावी ने दिग्रस नगर पालिका शताब्दी महोत्सव के मौके पर दिग्रस शहर के गरीब परिवारों के बच्चों के लिए दिग्रस शहर के प्रतिष्ठित दानदाताओं की मदद से नगर पालिका की उर्दू और मराठी स्कूलों में निःशुल्क नर्सरी कक्षाएं शुरू की, जिसकी सराहना आम लोगों से लेकर खुद सांसद संजय देशमुख ने भी की थी। अब इन निःशुल्क नर्सरी स्कूलों का आगे क्या होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। माधुरी मडावी के तबादले के बाद चौक चौराहों सहित बाजार हाट से लेकर सोशल मीडिया तक उनके द्वारा किए गए कामों पर सकारात्मक और नकारात्मक ढंग से टिप्पणी का दौर जारी है। हर कोई अपनी अपनी आकलन क्षमता से अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहा है। कोई उनके तबादले को उचित बता रहा है तो कोई दबे होठों इसे राजनीतिक हस्तक्षेप करार दे रहा है। बहरहाल दिग्रस शहर में बीते कई सालों में कई मुख्याधिकारी आए और गए, लेकिन इन सब में विभिन्न कारणों से सबसे ज्यादा चर्चित कार्यकाल के लिए माधुरी मडावी को अवश्य याद किया जाएगा। INBCN NEWS के लिए दिग्रस से जुबैर खान की रिपोर्ट।